How many pairs of positive integers x, y exist such that HCF of xy plus LCM of xy is equal to 91? देखो दो नंबर है x और y, ये दोनों नंबर प्राइम नंबर नहीं हो सकता। वो इसलिए कि प्राइम नंबर होगा तो एक ही केस आएगा, वो आएगा सेवन इंटू थर्टीन, ये क्लियर है। तो इन दोनों का एलसीएम तो स्टेटा पे 91 होगा तो और एचसीएफ है 1, तो इन दोनों का सम 91 से ज्यादा हो जाएगा। तो आपको पता चल गया कि x और y क्या होंगे, कंपोजिट नंबर्स होंगे। तो अज्यूम कर लो कि x का वैल्यू क्या है बच्चों, वो है k अल्फा और y का वैल्यू क्या है, k बीटा। तो इस केस में इन दोनों नंबर का एलसीएम कितना आएगा, इन दोनों नंबर का एलसीएम सिंपली आप लिखोगे बच्चे वो हो जाएगा k अल्फा बीटा, और इनका एचसीएफ कितना आएगा, एचसीएफ आएगा बच्चों सिंपली k। और क्वेश्चन में क्या गिवन है कि इन दोनों का सम किसके इक्वल है, 91 के। तो आप क्या लिख सकते हो, k plus k alpha beta और ये किसके इक्वल आएगा, 91 के। तो यहां से आप लिख सकते हो k into one plus alpha beta, ये किसके इक्वल आएगा, 91 के। अगर आप ध्यान से देखोगे लेफ्ट हैंड साइड में दो नंबर का प्रोडक्ट है तो राइट हैंड साइड में भी दो नंबर का प्रोडक्ट होगा। तो 91 को दो नंबर के प्रोडक्ट में कैसे लिख सकते हो, या तो 1 इंटू नाइन्टी वन लिख लो और नहीं तो लिख सकते हो seven into thirteen. So assume कर लो कि फर्स्ट केस में k is equal to क्या है, 1 है। तो अगर k is equal to 1 है तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा बच्चों, 1 प्लस अल्फा बीटा ये किसके इक्वल आ जाएगा, 91 के। तो यहां से आप लिख सकते हो अल्फा बीटा किसके इक्वल हो जाएगा, 90 के। यहाँ पे आपको कॉमन सेंस फिर से यूज करना होगा। अल्फा बीटा अगर 90 का है तो दो नंबर का प्रोडक्ट 90 के इक्वल कब होगा, जब अल्फा बीटा किसके इक्वल हो, अल्फा कॉमा बीटा। तो आप लिख सकते हो सिंपली 1 इंटू नाइन्टी, नहीं तो लिख सकते हो 2 इंटू फोर्टी फाइव, नहीं तो आप लिख सकते हो क्या 3 इंटू थर्टी, नहीं तो आप लिख सकते हो 5 इंटू एटीन, फिर होगा 6 इंटू फिफ्टीन और एक लिख सकते हो 9 इंटू टेन। ये क्लियर है। अब देखो अगर अल्फा का वैल्यू इन सभी पेयर में से है तो आप स्टेटा पे ये बोल सकते हो कि 3 और 30 कभी हो ही नहीं सकता। वो इसलिए कि अल्फा बीटा का वैल्यू पेयर वाइज अगर 3 और 30 लोगे तो नंबर आपको कैसा मिलेगा, नंबर था के अल्फा और के बीटा, जहां पे अगर के वन है फर्स्ट केस में और 3 और 30 ले रहे हो तो आपको नंबर कैसा मिलेगा, ये मिल जाएगा 3 और ये मिल जाएगा 30। इन दोनों का एलसीएम कितना होगा बच्चे, एलसीएम तो 30 हो जाएगा और एचसीएफ क्या है, वो है 3 और दोनों का सम 91 आएगा ही नहीं। तो आप ये पेयर रूल्ड आउट कर दोगे। आई होप इतना समझ में आ रहा है। सिमिलरली अगर आप 6 और 15 को लोगे तो ये भी पेयर रूल्ड आउट हो जाएगा।
इनका एलसीएम कितना हो जाएगा? सिंपली थर्टी और HCF कितना है? थ्री तो ये भी नहीं आएगा। तो आपको पेयर वाइज कौन सा मिलेगा? पेयर वाइज में तो आपको ये मिलेगा टू फोर्टी फाइव एक मिलेगा फाइव और एटीन एक मिलेगा नाइन और टेन और ये मिलेगा वन इंटू नाइनटी टोटल यहाँ पे कितना मिला? फोर पेयर मिला। जैसे मान लो आप अल्फा बीटा का वैल्यू ले रहे हो पेयर वाइज में लेट से मैंने टू और फोर्टी फाइव ले लिया, टू और फोर्टी फाइव तो नंबर कैसा मिलेगा? अगेन के अल्फा और के बीटा तो नंबर हमको मिल जाएगा टू और सिमिलरली फोर्टी फाइव। इन दोनों का एलसीएम कितना होगा बच्चे? एलसीएम हो जाएगा नाइनटी। HCF कितना है? HCF है वन। तो ये हमारे क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहा है, इसलिए ये पेयर सेटिस्फाइड होगा। तो फ़र्स्ट केस में कितना पेयर मिला हमें? वो मिला फोर। नाउ सेकंड केस में आप पेयर कैसे लोगे? जब के का वैल्यू क्या हो सकता है? दूसरा वैल्यू के का वैल्यू सेवन हो सकता है। अगर के का वैल्यू सेवन है बच्चे तो उस केस में वन प्लस अल्फा बीटा किसके इक्वल होगा? वो हो जाएगा ऑटोमेटिकली थर्टीन के। तो यहाँ से अल्फा बीटा का वैल्यू कितना मिल जाएगा? वो मिल जाएगा ट्वेल्व। तो अगेन ये अल्फा बीटा कैसे, इस दो नंबर में कैसे ब्रेक करोगे? इसको आप लिख सकते हो वन इंटू ट्वेल्व, या तो लिख सकते हो टू इंटू सिक्स, और नहीं तो लिख सकते हो थ्री इंटू फोर। ये क्लियर है? अगर बच्चों ध्यान से सोचोगे, जैसा आपने पहले सोचा था, तो टू और सिक्स हो ही नहीं सकता। वो इसलिए कि टू और सिक्स के केस में नंबर कैसा मिलेगा? वो नंबर मिल जाएगा सेवन इंटू टू फोर्टीन और seven into six forty two. तो इन दोनों नंबर का एलसीएम कितना होगा? वो हो जाएगा फोर्टी टू। और HCF कितना है? आपको दिख रहा है फोर्टीन, तो इन दोनों का सम 91 नहीं है। तो यहाँ पे ये दोनों नंबर भी क्या, ये नंबर भी क्या हो जाएगा? रूल्ड आउट। तो यहाँ से कितना पेयर मिलेगा आपको? वन और ट्वेल्व होगा क्या? तो बिल्कुल होगा। अगर आप अल्फा बीटा का वैल्यू वन और ट्वेल्व लोगे तो नंबर कौन सा मिलेगा? तो यहाँ पे नंबर आपको क्या मिलेगा? वो बच्चे मिल जाएगा सेवन और एट्टी फोर। इन दोनों नंबर का एलसीएम कितना होगा? वो हो जाएगा एट्टी फोर और HCF कितना है? सेवन और इन दोनों का सम नाइनटी वन है। तो आपको एक पेयर मिल गया, कौन सा? वो मिल गया बच्चों वन और ट्वेल्व। थ्री और फोर मिलेगा पेयर क्या? बिल्कुल। अगर आप थ्री लोगे तो नंबर आपको कैसा मिलेगा? सेवन इंटू थ्री तो ट्वेंटी वन और सेवन इंटू फोर तो ये कितना जाएगा? ट्वेंटी एट। इन दोनों नंबर का एलसीएम कितना है? वो है एट्टी फोर और HCF कितना है? अभी भी सेवन। ये क्लियर है? तो ये भी सेटिस्फाई करेगा। तो यहाँ से दो पेयर आपको और मिल गए, एक वन और ट्वेल्व और वो दूसरा थ्री एंड फोर। नाउ एक केस और हो सकता है यहाँ पे, तो के का वैल्यू थर्टीन भी तो हो सकता है। तो अगर के का वैल्यू थर्टीन है तो आपको इतना पता था उस केस में वन प्लस अल्फा बीटा किसके इक्वल हो जाएगा? वो हो जाएगा बच्चे सेवन के।
तो यहाँ से अल्फा बीटा का वैल्यू कितना मिल जाएगा? सिंपली मिल जाएगा सिक्स। तो यहाँ से कितना पेयर मिलेगा अल्फा बीटा का? यहाँ से आप लिखोगे या तो सिक्स को वन इंटू सिक्स लिख लो आप, नहीं तो आप लिख सकते हो टू इंटू थ्री। अगर अल्फा बीटा का वैल्यू वन और सिक्स लोगे तो नंबर कैसा मिलेगा? ये मिल जाएगा थर्टीन और यहाँ से मिल जाएगा thirteen into six seventy eight, ये एक नंबर मिलेगा। इन दोनों का एलसीएम कितना है? सेवेंटी एट और एचसीएफ कितना है? थर्टीन। दोनों का सम किसके इक्वल है? 91 के। तो ये वेरीफाई कर रहा है, तो ये एक पेयर और यहाँ से मिल जाएगा। और अगर अल्फा बीटा टू और थ्री लोगे बच्चे तो नंबर कैसा मिलेगा? ये मिल जाएगा thirteen into two twenty six और ये मिल जाएगा थर्टी नाइन। इन दोनों का एलसीएम कितना होगा बच्चे? अगेन इन दोनों का एलसीएम सेवेंटी एट है और एचसीएफ कितना है? वो है थर्टीन। तो ये भी हमारे क्राइटेरिया को क्या कर रहा है? फुलफिल कर रहा है। तो यहाँ से ये भी एक पेयर मिल जाएगा। तो ये दोनों पेयर और मिल जाएंगे। तो टोटल नंबर ऑफ पेयर्स कितना मिलेगा? यहाँ भी टू, तो टू टू और फोर, तो टोटल हमें कितना पेयर मिलेगा? एट। सो हमारा आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। ये क्लियर है? ये little bit concept based question है, तो आप इसको क्विक वे में नहीं बोल सकते कि वो ट्रिक्स है कि देखते ही आंसर बता दो। सो आई होप आपको ये समझ में आ गया हो। So thanks for watching the video. If you like the video, do subscribe the channel and share the channel with your friends.